हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Khushi Star Foods में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ कुछ ऐसे कमाल के cooking tips and tricks जो मेरी कुकिंग में तो काफ़ी काम आते हैं और मैं उम्मीद करती हूँ ये tips आपके भी काम आएंगे, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, बीच में स्किप ना करें। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज की पहली टिप देखते हैं।
को लेकर है। बहुत से लोग ऐसा करते हैं, जब सब्जी के लिए तड़का लगाते हैं ना तो उसी समय हींग डाल लेते हैं, जिससे हींग जल जाती है और सब्जी में हींग की खुशबू नहीं आती। हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हींग हमेशा सब्जी बनने के बाद ही डालनी चाहिए। जस्ट गैस बंद करने से तीन चार मिनट पहले हींग डाल लें और सब्जी को तीन चार मिनट तक और पका लेंगे। ऐसा करने से सब्जी में हींग की बड़ी अच्छी खुशबू आती है, सब्जी टेस्टी भी बनती है, प्लस हींग हमारे खाने को पचाने में काफ़ी मदद करता है।
के लिए भी स्प्राउट्स बनाकर रख लेते हैं तो आपने देखा होगा कि इनमें ना खट्टी खट्टी महक आने लग जाती है और ये चिपचिपे भी हो जाते हैं। अक्सर गर्मियों में ऐसा जल्दी होता है, हम इनको ज़्यादा दिन तक नहीं रख पाते। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने स्प्राउट्स बनाकर रखे हुए हैं और जब मैं ये भिगोती हूँ ना तो इसके साथ ही पर मेंबर के हिसाब से चार चार बादाम भी डाल देती हूँ। और मैं इनको पाँच सात दिन के लिए कैसे स्टोर करके रखती हूँ वो देखते हैं। आपको ना थोड़ा सा नींबू का रस इनके साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इनके साथ नींबू का रस अच्छे से मिक्स कर दिया है। आपके पास क्लिंग रैप है तो वो लीजिए और बाउल को अच्छे से पैक कर देंगे। अब इसे आप फ्रिज में रख दीजिए पाँच सात दिन के लिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, फ्रेश बने रहेंगे। दूसरा कि आपके पास क्लिंग रैप नहीं है तो आप एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रख दें, उससे भी ये ख़राब नहीं होंगे।
ये वाली टिप मेरी चाय को लेकर है।
तो फ्रेंड्स इस
अक्सर चाय तो सभी लोग पीते हैं और जो ज़्यादा चाय पीने के शौकीन है ना वो तो चाय पिए बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकते। और यदि कभी ऐसा हो जाए कि आपने चाय बनाने के लिए रखी, अचानक से आपका दूध फट गया, ऐसे में क्या करें? पीनी तो हमें चाय है, या फिर घर में अचानक से कोई आ जाता है और दूध फट जाता है, तो उसके लिए ना आपको एक बढ़िया सा आइडिया दे रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने मिल्क पाउडर लिया है। जी हाँ, मिल्क पाउडर से हम चाय बनाकर पियेंगे। और एक कटोरी में तीन चार टेबलस्पून गुनगुना पानी लिया है। पानी आपको ज़्यादा गर्म नहीं लेना और ना ही ठंडा लेना है, गुनगुना पानी लेना है। अब गुनगुने पानी में एक चम्मच मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्स ना रहे। एक कप मैं चाय बना रही हूँ, उसके लिए एक चम्मच मिल्क पाउडर लिया है। आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं। मिल्क पाउडर को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है देखिए, और ये हमारा दूध बन गया। अभी ये दूध हम चाय में डालेंगे और चाय को ना अच्छे से उबाल लेंगे। फ्रेंड्स, ये चाय आप किसी को भी बनाकर पिलाएंगे ना तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने ये मिल्क पाउडर से बनाई है। बहुत ही टेस्टी बनती है। बचपन में तो मैंने ये चाय खूब पी है। आप में से किस किस ने मिल्क पाउडर से बनी हुई चाय पी है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये हमारी मज़ेदार सी चाय पीने के लिए तैयार है। फ्रेंड्स, ये टिप आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अब मैं आपको इंस्टेंट फ्रेश क्रीम बनाना बताऊंगी। अगर आपको किसी सब्जी के लिए फ्रेश क्रीम की ज़रूरत है और यदि आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो उस कंडीशन में ये आपके काम आ सकती है। इसे बनाने के लिए देखिए हमें चाहिए काजू का पाउडर।
तो एक बाउल में दो चम्मच मैंने काजू का पाउडर लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हम इसमें तीन चार टेबलस्पून दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीमी टेक्सचर आने तक आप चाहें तो मिक्सर में चलाकर क्रीमी टेक्सचर आने तक पीस लें इसको। और चार टेबलस्पून के लगभग मैंने दूध मिक्स कर लिया और ये देखिए इसका क्रीमी टेक्सचर आ गया है। तो इस तरह से आप भी इंस्टेंट क्रीम बनाकर अपनी सब्जी की ग्रेवी को क्रीमी टेक्सचर दे सकते हैं।
ये वाली टिप मेरी दाल को लेकर है। देखिए, कई लोगों को दाल खाने से गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए वो दाल नहीं खाते। तो आपको क्या करना चाहिए, दाल को कुक करने से पहले ना तीन चार मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लें। ड्राई रोस्ट करने के बाद आप दाल को कुक कीजिए, इससे आपको जो गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है दाल खाने से, वो काफ़ी हद तक दूर हो जाएगी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अक्सर कई लोगों की शिकायत होती है कि जब वो कढ़ी बनाते हैं तो उनकी कढ़ी फट जाती है और कढ़ी खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती। कढ़ी फटे ना, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, देखिए जब हम कढ़ी के लिए तड़का लगाते हैं ना, तो तड़के में डायरेक्ट बेसन वाला घोल मत डालिएगा। तड़का लगाने के बाद आप इसमें आधा गिलास के लगभग पानी डालें। पानी में अच्छे से उबाल आने दें। जैसे पानी में उबाल आ जाता है ना, फिर आप इसमें बेसन वाला घोल डालें। जो हमने कढ़ी के लिए बेसन का घोल बना रखा है वो डालेंगे और दो तीन मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते रहेंगे। कढ़ी में अच्छे से उबाल आने देंगे, फिर फ्लेम को मीडियम कर देंगे और कढ़ी को अच्छे से उबाल लेंगे। एक बात का और ज़रूर ध्यान रखें कि नमक आप हमेशा कढ़ी में तीन चार उबाल आ जाएं फिर डालें या फिर कढ़ी बनने के बाद डालें। इससे आपकी कढ़ी कभी नहीं फटेगी, बिंदास होकर कढ़ी बना सकते हैं।
के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी खिचड़ी की रेसिपी। ये खिचड़ी हम स्प्राउट्स के साथ बनाएंगे। तो खिचड़ी बनाने के लिए देखिए मैंने प्रेशर कुकर में ऑयल गरम कर लिया है। अब आधा छोटा चम्मच जीरा डाल लें, जीरे को चटकने दें। दो प्याज डालेंगे, लंबी कटी हुई प्याज को अच्छे से भून लेना है। ये खिचड़ी आप घी में बना सकते हैं। जैसे प्याज भुन जाता है तो दो टमाटर डालेंगे बारीक कटे हुए। आपके पास गाजर, गोभी, मटर है तो वो भी इसमें डाल सकते हैं। मसाले डाल लेंगे, हल्दी पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर। ये मिर्च मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। थोड़ा सा पानी डालकर मिलाएंगे और टमाटर को ना अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेना है। खिचड़ी में ज़्यादा कुछ मिर्च मसाले नहीं डाले जाते, यही सिंपल मसाले डाले जाते हैं बस। और ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, ये अच्छे से गल गए। अब मैं इसमें एक कटोरी स्प्राउट्स डाल रही हूँ, जिसमें मैंने चना मूंग को अंकुरित करके रखा हुआ है। तो ये एक कटोरी मैंने स्प्राउट्स डाल लिए हैं, एक कटोरी मैंने मूंग और चावल भी भिगो रखे हैं, तो ये एक कटोरी ये डाल दिए। इनको मिला लेंगे और मसालों के साथ ना एक दो मिनट के लिए भून लेना है। अब हम पानी डालेंगे, तो मैं चार कटोरी पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। ये खिचड़ी थोड़ी पतली रहती है ना तो ज़्यादा अच्छी लगती है। दो चम्मच मैंने देसी घी डाला है, घी से अच्छा टेस्ट आता है। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके खिचड़ी को तीन चार सीटी आने तक पका लेना है। तो ये देखिए खिचड़ी को मैंने पका लिया है। गर्मा गर्म हेल्दी और टेस्टी खिचड़ी खाने के लिए तैयार है।
फ्रेंड्स, घर में कोई फैमिली मेम्बर या बच्चा स्प्राउट्स खाना पसंद नहीं करता तो उनको खिलाने का ये हेल्दी ऑप्शन है। इस तरीके से आप बच्चों को स्प्राउट्स खिलाएंगे तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें स्प्राउट्स मिलाए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी खिचड़ी बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती
जब आप चावल बनाएं तो चावल को आधा पौन घंटा पहले पानी में भिगो कर रखें, उसके बाद चावल बनाएं। इससे चावल खिले खिले बनेंगे और आपकी गैस की भी बचत होगी। जहां एक गिलास चावल के लिए हम दो गिलास पानी डालते हैं, भिगोने के बाद आपको एक गिलास चावल के लिए डेढ़ गिलास पानी डालना पड़ेगा। चावल खिले खिले बनाने के लिए आप इसमें नींबू का रस और देसी घी ज़रूर डालें, इससे आपके चावल एकदम परफेक्ट और खिले खिले बनेंगे। देखिए, जब हम ज़्यादा दिन के लिए घी स्टोर कर कर रख लेते हैं तो आपने देखा होगा इसमें एक पर्टिकुलर सी स्मेल आने लग जाती है। खासकर हम मलाई का घी रखते हैं ना तो उसमें स्मेल आने लग जाती है। तो इससे बचने के लिए आप क्या करें कि हरी इलायची और लौंग लें। घी के अकॉर्डिंग मैंने हरी इलायची और लौंग ली है, तीन लौंग तीन इलायची ली है, ये घी में डालेंगे। लौंग इलायची घी में डालने से ना इसमें स्मेल नहीं बनेगी। दूसरा कि आप प्लास्टिक के डब्बे में घी मत रखिएगा, कांच के जार या स्टील के डब्बे में घी डालकर रखें, इससे घी में स्मेल नहीं बनेगी, घी फ्रेश रहेगा।
जब माइक्रोवेव में हम चपाती या ब्रेड गर्म करते हैं तो थोड़ी देर तक तो वो सॉफ्ट रहती है, फिर हार्ड होने लग जाती है। तो आप क्या करें कि जैसे आप ब्रेड या चपाती गर्म कर रहे हैं, एक प्लेट में ब्रेड या चपाती रखें, साथ में एक कटोरी में पानी रख देंगे ट्रे के ऊपर, फिर आप इनको गर्म करें। इससे ना इनमें मॉइस्चर आ जाएगा और ये ज़्यादा देर तक गर्म रहेगी।
यदि खाने के साथ पापड़ परोसा जाए ना तो खाने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। लेकिन बात आती है पापड़ को तलने की, सेकने की। पापड़ डायरेक्ट हम फ्लेम पर सेकते हैं तो पापड़ हमारे जल जाते हैं, अच्छे से सिकते भी नहीं हैं। और पापड़ हम तलते हैं तो ज़्यादा ऑयली हो जाते हैं। तो पापड़ को सेकने का आपको बढ़िया सा आइडिया दे रही हूँ, इससे पापड़ जलेगा भी नहीं, ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा। इसके लिए देखिए मैंने एक पापड़ निकाल लिया है और ये कटोरी में मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। अब आप एक ब्रश लें, ब्रश पर हल्का सा ऑयल लगा लेंगे, ऑयल में एक बार डीप कर लें और पापड़ की एक साइड में हम ऑयल लगा लेंगे। ब्रश से हल्का सा ऑयल लगाना है, ध्यान रहे कि ज़्यादा ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाना, ऑयल की हल्की सी कोटिंग हो जाए। यदि आपके पास माइक्रोवेव है ना तो आप डेढ़ दो मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लीजिए, पापड़ बहुत ही बढ़िया से सिक जाता है। पापड़ की एक साइड में ऑयल लगा लिया है, देखिए इसको सेकना कैसे है, तवा हल्का सा गर्म करना है, फ्लेम को लो रखें। जिस साइड से हमने पापड़ पर ऑयल लगाया ना उसी साइड से पहले तवे पर रखेंगे। एक कपड़ा फोल्ड कर लें और पापड़ को हल्का सा प्रेस करते रहेंगे, दबाते रहेंगे, उलटते पलटते पापड़ को बढ़िया से क्रिस्पी कर लेंगे। इस तरह से हम पापड़ सेकते हैं ना, बहुत ही बढ़िया से पापड़ सिकता है, बिल्कुल भी नहीं जलता, ऑयली भी नहीं होगा और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो देखिए पापड़ कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गया है ना, पापड़ मैं तोड़कर दिखाती हूँ, आप आवाज़ सुन सकते हैं कितने अच्छे से क्रिस्पी हुआ है ना। तो आप भी इस तरह से पापड़ भून सकते हैं।
तो फ्रेंड्स,
आप चाहते हैं कि आपकी रोटियां एकदम सॉफ्ट बने, फूली फूली बने,
तो इसके लिए देखिए, आप आटा दूध से गूँथें या दूध और पानी मिक्स करके आटा गूँथें, फिर आप रोटियां बनाएं। आप देखेंगे कि आपकी रोटियां एकदम सॉफ्ट बनेगी, फूली फूली बनेगी, प्लस रोटी का कलर भी अच्छा आएगा। आप कहीं ट्रैवल में जा रहे हैं, छोटे बच्चों के टिफ़िन में पैक करके दे रहे हैं, तो आप दूध से आटा गूँथ कर रोटियाँ बनाएँ, रोटियाँ आपकी एकदम सॉफ्ट बनी रहेगी। तो फ्रेंड्स, आज की थी मेरी ये टिप्स, मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके भी काम आएगी। आज की टिप्स आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलती हूँ एक और नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। Thank you so much.